हेलो इस्टुडेंट्स, हाव आ यू, वेलकम टू यू एल क्लासेज, इस्टुडेंट्स आज की क्लास में हम इंगलिश कुमार भारती स्टेंडर्ट 10 का फोर्थ चेप्टर, पोएम आल दे वोल्ड सा इस्टेज पढ़ने वाले हैं, अल दे वोल्ड सा इस्टेज, इट मीन् एक प्लेटफॉर्म है, एक मंच है, एक स्टेज है, इस्टेज उच मेंस मंच प्लेटफॉर्म, अब इस पोएम का जो लेखक है, राइटर है, उसके बारे में हम जानने वाले हैं, वन अब दे मोस्ट प्रोलिफिक और आइकोनिक राइटर इन इंगलिश लैंगविज और एक ड्रामाटिस्ट थे, वो एक ड्रामाटिस्ट थे, अब एक्टर आवर एक्टर भी थे, वाइड़ली रिगाड़ेड इस दे ग्रेटेस्ट राइटर इन इंगलिश लैंगविज, उन्हें बड़े इस तर पर महान लिखक माना जाता है, अंग्रेजी भाशा में, और दुनिया का एक मशूर ड्रामाटिस्ट है, और दुनिया का एक मशूर ड्रामाटिस्ट है, और इंगलेंड का नेशनल पोईट भी कहा जाता है, और बाड़ ओफ एवन और बाड़ ओफ एवन भी, एवन एक नदी का नाम है, और बाड़ इच मीन्स पोईट, राइट, तो विलियम सेक्सपियर जी जहां पैदा हुए, उस शहर का नाम जो था, वो इस्टार्ट फॉर्ड अपुन एवन, इस्टार्ट फॉर्ड अपुन इवन था, इसलिए उसे बाड़ ओफ एवन, अनि एवन का पॉइट कहा जाता है, और इंगलेंड का नेशनल पॉइट भी कहा जाता है, ठीक है, आगे देखते हैं, इस पोईम इस टेकन फ्रोम इस प्ले, यह उसके यह पोईम जो है, उसके ड्रामे से लिया गया है, इस दुनिया को एक स्टेज से कंपेर किया है, राइट, जहां इनसानी जिन्दगी का ड्रामा प्ले होता है, अब हम ड्रामा को देखते हैं, All the worlds are stage, stage which means manch platform, पूरी दुनिया एक manch है, एक platform है, and all the men and women merely players, merely which means simply, entirely, only, सिर्फ, केवल, राइट, players, characters, actors, and all the men and women merely players, पूरी दुनिया के मर्द और आरतें सिर्फ एक character है, एक player है, इस दुनिया में रहने वाला हर इनसान एक character है, एक किरदार है, उसे आप इस तरह समझ सकते हैं, कि every human being living in this world is a character, ठीक है, they have their exits and their entrances, उनका यहां से जाना है और आना है, it means every human is born in this world, then comes a time and he dies, एक वक्त आता है, मर जाता है, पैदा होता है, मर जाता है, and one man in his time plays many parts, और एक आदमी अपने जीवन में, अपने समय में, his time अपने समय में play many parts, और बहुत सारे different types के parts को play करता है, his acts being seven ages, act, performance, actions, उन्हीं उसके जो actions है, performance है, उसको साथ हिस्सों में divide कया गया है, his acts being seven ages, it means human life has been divided into seven phases, अब at first, यह पहला phase है, जब वो बच्चा होता है, the, at first, the infant, infant which means newborn baby, muleing and puking in the nurse arms, यह पहला phase है, पहला phase में जब वो newborn baby होता है, muleing which means crying, puking which means omitting, newborn baby, रोता है और उल्टियां करता है, नर्स के कंदो पर, अब second phase देखते हैं, then the whining school boy with his satchel and shining morning face, creeping like a snail, unwillingly to school, whining which means crying or complaining, यानि कि जब वो एक school boy बन जाता है, when he becomes a school boy, जब वो एक school boy बन जाता है, तो फिर वो complain करता है, रोता है, with his satchel, satchel, it means school bag, and shining morning face, सुभा का रोशन चमकता हुआ, चेहरा लेकर और उसके पास कंदो पर bag होते हैं, school bag, और ऐससे situation में वो क्या करता है, complaint करता है, बच्चा रोता है, इसकूल जाना नहीं चाहता है, creeping like a snail, snail कि तरह रेंगता है, snail which means, जोग या घोंगा, snail का माना, और creep, creeping, crawling, यानि रेंगते हुए चलता है, यानि बहुत स्लोली चलता है, unwillingly to school, unwillingly, it means, in a way that involves someone doing something that do not want to do, यानि कोई चीज में कोई शामिल है, कोई काम उसको दिया गया है, लेकिन, actually, he does not want to do, right, वो करना उसको नहीं चाहता है, तो उसको कहते हैं, unwillingly to school, फिर और एक बार समझे लेते हैं, कि देन दो वाइनिग is cool boy, with his satchel and shining morning face, creeping like a snail, unwillingly to school, वो एक school boy कि तरह complain करता है, उसके पास school bag होते हैं, यह सुभा करोशन चमकता हो, चेहरा होता है, और वो इसनेल कि तरह चलता है, unwillingly to school, और इसकोल जाना नहीं चाहता है, but he has to go, उसे जाना पड़ता है, फिर अब यह third phase आ रहा है, अब third phase के बारे में बात हो रही है, and then the lover, फिर वो एक आशिक बनता है, एक lover बनता है, right, sighing like furnace, sigh which means सांस लेना, राहत भरी सांस लेना, या फिर बेचैन हो जाना, furnace, pressure cooker को कहते हैं, heat को कहते हैं, heater machinism जैसे चीज़ों को कहते हैं, furnace, right, sighing like furnace, furnace की तरह मतलब heater की तरह सांस लेता है, मतलब यह है कि उसकी सांस गरम है, with a waffle ballad, एक गमजदा शायरी के सांथ, मतलब उसकी शायरी में गम है, ballad, it means a long poem or song, which tells us a long story with simple language, right, so sign like furnace, उसकी सांस गरम है, with awful ballad, और उसकी शायरी में दर्द है, made to his mistress, mistress, it means lady, girlfriend, life partner, mistress eyebrow, उसकी सांस गरम है, और उसकी शायरी में दर्द है, made to his mistress eyebrow, और यह अपनी girlfriend के लिए, अपनी life partner के लिए गाता है, then a soldier, यह चोथा फेज है उसका, यह फेज उस वक्त आता है, when he completed his education, education complete करने के बाद, फिर वो कैसा होता है, then a soldier, फिर वो एक soldier की तरह होता है, full of strange, strange which means wonderful or funny, full of strange, जुनून से भरा हुआ होना, right, फिर वो जब वो एक soldier की तरह होता है, full of strange, जुनून से भरा हुआ होता है, when you want to become a loyal person to someone or something, तब आप कहते हैं, odds, छेक है, जब आप किसी के लिए loyal रहना चाहता है, full of strange, जुनून से भरा हुआ होता है, odds, जुनून से भरा हुआ किसमे खाता है, क्या हम दुनिया को बदल देंगे, हम कुछ करके दिखाएंगे, यह सारी सिस्टम्स और यह सारी चीजें हम क्या करेंगे, चेंज कर देंगे, ऐसी जब thoughts और beliefs आते हैं, यह education complete करने के बाद आते हैं, then a soldier, तब वो एक soldier की तरह होता है, full of strange, जुनून से भरा हुआ, odds, कसमे खाता है, and beard like the part, part actually यह पुरानी English है, New English में leopard कहते हैं, यानि चीते को, right, bearded like the part, और उसकी दाड़ी क्या होती है, उस वक्त, चीते की तरह होती है, जुनून से भरा हुआ कसमे खाता है, और दाड़ी चीते की तरह होता है, jealous in honor, jealous in honor, it means, it is an age, if someone says something wrong, it feels very bad, and gets ready to fight, समझ गया आप, sudden and quick in call, पूरी में, line का मीनिंग है यह, कि उस वक्त क्या होता है, कि ऐसा यह होता कि, अगर किसी ने भी कुछ कहा, तो जल्दी से गुस्सा आ जाता है, अपनी इज़त के लिए, sudden and quick in call, call which means जगड़ा, जल्दी बिल्कुल जगड़े के लिए तयार हो जाता है, किसी ने कुछ कहा, तो इज़त के लिए कुछ भी वर्दाश्ट नहीं कर सकते, seeking their bubble reputation, bubble reputation, वक्ती इज़त, वो वक्ती इज़त के लिए क्या करता है, भागता है, वक्ती इज़त चाहता है, यानि अपनी इज़त का उन्हें बहुत ज़्यादा खयाल होता है, यहां तक के उन्हें का मतलब होता है, बच्चो, गन या फिर, तोप, यहां तक के उन्हें कैनन के माउत पे, मुँ में ही जाना क्यों ना पड़े, कभी-कभी वो अपनी रिस्पेक्ट का इतना ज़्यादा खयाल रखने लगता है, कि अपने आप को ही मुसीवत में डाल लेता है, तो उसी को कहते हैं, वो अपनी इज़त का खयाल रखता है, यहां तक के उन्हें कैनन के माउत पे ही क्यों ना जाना पड़े, ठीक है, वीडियो लंबी होने के वशे से हम यहीं से ही क्लास समाफ्त कर रहे हैं, अब जो है, फिफ्थ फेज को और सिख्थ और सेवन्थ को दोसरी वीडियो में कभड़ करने की कोशिश करेंगे, अगर आपको वीडियो अच्छी लगी, तो आगे तक भेजिए अपने फ्रेंड्स में, जिसको जरूरत है इस वीडियो की, और सबसे पहली बात आप बार बार देखिए, क्योंको पॉयर्ट्री थोड़ी डिफिकल्ट होती है इसको समझने में, तो आप समझने की कोशिश करें, वोर्ड्स, मीनिंग्स पर ध्यान देजिए, परनेंशियेशन पर ध्यान देजिए, जहिंद,